नमस्कार, मैं हूं अंशिता। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी को सुप्रीम कोर्ट ने जबरदस्त फटकार लगाई और सख्त हिदायत भी दे डाली। कोर्ट ने कहा कि ईडी डर का माहौल ना बनाए। ये बात तो सभी जानते हैं कि ईडी, सीबीआई जैसी केंद्रीय एजेंसियों को लेकर विपक्ष हमेशा आरोप लगाता है कि जांच एजेंसी केंद्र की मोदी सरकार के इशारे पर काम करती है, डराने धमकाने का काम करती है। इन सब आरोपों के बीच में सुप्रीम कोर्ट की ईडी को लेकर ऐसी टिप्पणी आना अपने आप में हैरानी वाली बात है। ऐसे में सवाल यह है कि आखिर कोर्ट ने ऐसा क्यों कहा, तो इसके लिए मामले को जानना भी जरूरी है। तो ये मामला जुड़ा है छत्तीसगढ़ के शराब घोटाले से, जिसको लेकर राज्य में जमकर राजनीति हो रही है। विपक्ष भूपेश बघेल सरकार को जमकर घेर रही है, भ्रष्टाचार का गंभीर आरोप लगा रही है, यानी बीजेपी इस मुद्दे को खूब भुना रही है। वहीं दूसरी तरफ मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है, जहां मामले में सुनवाई हुई। कोर्ट ने ईडी को खूब खरी खोटी सुनाई और सख्त हिदायत देते हुए कहा कि डर मत फैलाओ, अच्छा नहीं होगा। दरअसल 17 मई को छत्तीसगढ़ शराब घोटाला मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी करते हुए मौखिक निर्देश दिया कि ईडी राज्य में डर का माहौल ना बनाए। कोर्ट ने बताया कि आबकारी विभाग के बावन अधिकारियों ने लिखित शिकायत दी है कि उन्हें मानसिक शारीरिक यातना देकर ईडी परेशान कर रही है, उनके परिवार के सदस्यों को गिरफ्तारी की धमकी दे रही है और मुख्यमंत्री को फंसाने की कोशिश कर रही है। सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी देखकर कहा जा सकता है कि वो ईडी के काम करने के तरीके से बिल्कुल भी खुश नहीं है। इतना ही नहीं, कोर्ट की टिप्पणी ने उन सभी आरोपों पर मोहर भी लगा दी जिसमें कहा जाता है कि ईडी डराती धमकाती है। याद कीजिए, 11 मई को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ईडी पर परेशान करने, धमकाने और उन्हें फंसाने का आरोप लगाया था। अब जैसे ही सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी आई, छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव का बयान भी आ गया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को निर्देशित कर दिया है कि भय का माहौल ना बनाए, कम से कम भय के वातावरण की बात नहीं होनी चाहिए। आप डरा डरा कर बयान ले रहे हो, ये प्रजातंत्र की न्याय प्रणाली का हिस्सा नहीं हो सकता। ये तो हम 500 साल पीछे जा रहे हैं। जब भी फ्यूडल सिस्टम होता था तब हम सुनते थे कि कोड़े बरसाते थे, जोर जबरदस्ती की जाती थी। प्रजातंत्र है हमारे देश में, प्रजातंत्र में जोर जबरदस्ती से कुछ नहीं किया जाना चाहिए। यानी कोर्ट की टिप्पणी ने राज्य सरकार को बड़ी राहत दी है। अब जान लीजिए कि मामला क्या है जिसमें ईडी को जबरदस्त फटकार लगी है। दरअसल प्रदेश में 2000 करोड़ के शराब घोटाला मामले में ईडी लगातार कार्रवाई कर रही है। ईडी ने शराब घोटाले को लेकर शराब कारोबारी अनवर ढेबर, त्रिलोक ढिल्लन, नितेश पुरोहित और आबकारी स्पेशल सचिव अरुणपति त्रिपाठी को गिरफ्तार किया था। बता दें कि 6 मई को शराब घोटाले में कारोबारी अनवर ढेबर की गिरफ्तारी करने के बाद ईडी ने कोर्ट में रिमांड पेपर में दावा किया था कि छत्तीसगढ़ की 800 सरकारी दुकानों में 30 से 40 प्रतिशत अवैध देसी शराब बेची गई। सरकार के करीबी नेता, अधिकारियों और व्यापारियों ने अवैध सिंडिकेट के जरिए 2000 करोड़ का घोटाला किया है। घोटाले के किनपिन आईएएस अनिल टुटेजा और अनवर ढेवर मुख्य कलेक्शन एजेंट की भूमिका में थे। वहीं इस मामले को लेकर विपक्ष ने हल्ला बोल शुरू कर दिया और मुख्यमंत्री से इस्तीफे की मांग शुरू कर दी। पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि छत्तीसगढ़ में करप्शन दिन पर दिन बढ़ रहा है, नए नए भ्रष्टाचार उजागर हो रहे हैं। भ्रष्टाचार ऐसा है जो प्रमाणित हो चुका है। अब विपक्ष आरोप लगाएगा तो सत्ता पक्ष भी चुप कैसे रह सकता है। मुख्यमंत्री ने 15 मई को तंज कसते हुए कहा था कि कर्नाटक में भाजपा की करारी हार हुई है। भाजपा के शीर्ष नेता इस सदमे से उबर नहीं पाए हैं। ईडी के अधिकारी क्या करें क्या ना करें की स्थिति में है। जैसे ही कर्नाटक से उबरेंगे छत्तीसगढ़ में ताबड़तोड़ कार्रवाई करेंगे। इन सबके बीच 17 मई को सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को ही फटकार लगा दी और कड़े शब्दों में कह दिया कि ईडी छत्तीसगढ़ में डर का माहौल ना बनाए। वहीं इस मामले में गिरफ्तार आरोपी 19 मई तक ईडी की हिरासत में ही रहेंगे। हालांकि ईडी की जांच में क्या सामने आएगा ये तो शायद ही पता लगे, लेकिन अभी तक ईडी ने कोई सबूत पेश नहीं किए हैं। इसको लेकर 15 मई को हुई सुनवाई के दिन आरोपियों के वकील ने कहा था कि ईडी ने कोर्ट में कहा है कि जो मोबाइल और लैपटॉप जब्त किए गए हैं उसकी छानबीन के लिए हमें समय चाहिए, अभी जांच जारी है, इसलिए रिमांड बढ़ाई जाने की मांग की, लेकिन ईडी ने अभी तक कोर्ट में कोई सबूत पेश नहीं किया है। यानी ईडी पहले ही सवालों के घेरे में है। ऊपर से सुप्रीम कोर्ट की इस टिप्पणी ने राज्य की भूपेश सरकार को और मौका दे दिया। अब सभी की नजरें 19 मई पर हैं। देखना होगा कि ईडी आरोपियों के खिलाफ क्या सबूत पेश करती है। हालांकि विरोधियों का तो ये भी कहना है कि ये सब जानबूझकर इसलिए किया जा रहा है क्योंकि कर्नाटक में कांग्रेस ने भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाकर बीजेपी पर 40% की सरकार का तमगा लगा दिया, जिसका नतीजा हुआ कि बीजेपी सत्ता से आउट हो गई। ऐसे में अब बीजेपी भी छत्तीसगढ़ चुनाव से पहले राज्य की बघेल सरकार को भ्रष्टाचारी बताने में लग गई है। उसे उम्मीद है कि ये दाव उसे आगामी चुनाव में फायदा पहुंचा सकता है। बता दें कि 2018 विधानसभा में छत्तीसगढ़ बीजेपी के हाथ से निकल गया था, तभी से पार्टी की नजर इस राज्य पर है। अब वजह चाहे जो भी हो, मुद्दे की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट को ईडी का रवैया पसंद नहीं आया और उसने जांच एजेंसी को जबरदस्त फटकार लगा दी। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।